नमस्कार दोस्तों, welcome to Doon Law Mentor. This is lecture number 19 on Indian Penal Code lecture series. और इस लेक्चर के अंदर हम लैंडमार्क जजमेंट को डिस्कस करने वाले हैं जो है right to private defence of body के ऊपर। ये वो लैंडमार्क जजमेंट है, अगर आप जुडिशियल सर्विसेज का एग्जाम दे रहे हैं तो आपके एग्जाम में आपको प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन यहीं से देखने को मिलेगा। इसके अलावा आप लॉ स्कूल में हैं, अपने सेमेस्टर एग्जाम प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर बहुत एडवांस लेवल का पढ़ाया जाएगा जिससे आपके दिमाग के चक्षु खुल जाएंगे। तो बिना देरी किए आज के वीडियो को शुरू करते हैं।
इस हिस्से के अंदर सबसे पहले जो पर्पज है Right to Private Defence का, वो एक जजमेंट में बताया गया था और वो है Mushi Ram and others versus Delhi administration 1978 supreme court. Mushi Ram versus state Delhi administration का केस जो है वो purpose of right to private defence से डील करता है दोस्तों। और जो आपको भी पता है Right to Private Defence का क्या पर्पज है। Right to Private Defence का जो सबसे बड़ा पर्पज है वो ये है कि ये सेल्फ हेल्प के राइट को रिकॉग्नाइज करता है और इसके साथ साथ बहुत सारे सर्कमस्टांसेस ऐसे हो सकते हैं जिसके केस के अंदर अगर आप पुलिस की मदद लेने जाओगे तो तब तक आपके ऊपर अटैक हो चुका होगा। There is no time to approach public authorities, authorities for protection. ठीक है, सेल्फ हेल्प के राइट को रिकॉग्नाइज करता है और इसके साथ साथ और क्या राइट है, वो ये राइट है कि स्टेट के पास लिमिटेड रिसोर्सेज है क्राइम प्रिवेंशन के लिए। अगर आपको हर इंसान के पास अगर स्टेट को पुलिस ऑफिसर डिप्लॉय करना पड़े तो कितने सारे पुलिस ऑफिसर रखने पड़ेंगे, हर घर के पास रखना पड़ेगा, हर प्राइवेट जगह पर रखना पड़ेगा। स्टेट के पास इतने रिसोर्सेज नहीं है, तो उस सिचुएशन को भी डील करने के लिए Right to Private Defence आपके IPC के अंदर प्रोवाइड किया गया है। दोस्तों जो ये केस है Shri Munshi Ram and others versus Delhi administration 1978 supreme court, ये जजमेंट क्या कहता है, जस्टिस हेगड़े ने बोला था कि right of private defence serves a social purpose. Right of private defence का एक सोशल पर्पस है और वो सोशल पर्पस क्या है कि अगर कोई आप पर अटैक करेगा तो आपके पास भी रेवर्ट करने का राइट होगा, अपने आप को बचाने का राइट होगा। ठीक है, ये सोशल पर्पस है। एंड और इसका मतलब ये भी है कि सोसाइटी में आप सेफ रहेंगे।
क्योंकि अगर कोई आपके ऊपर अटैक करेगा तो आपको, आपको अपने बचाने के लिए आप जो कुछ भी कर सकते होंगे वो पूरा लॉफुल है। ठीक है, आगे चलिए। And that right should be liberally construed, मतलब जब भी, भी किसी इंसान के रेफरेंस में ये क्वेश्चन आएगा कि whether the right of private defence will be available to him और नॉट, तो जो ये Right to Private Defence है इसको आप हमेशा लिबरल कंस्ट्रक्शन देंगे, इसको लिबरली कंस्ट्रूड करेंगे, मतलब इसका स्कोप बढ़ा कर देंगे। अगर कोई ऐसी सिचुएशन होगी, आपके पास दो चांसेस होंगे कि किसी को Right to Private Defence दिया जाए या नहीं दिया जाए, तब उस सिचुएशन के अंदर आप पहली ऑप्शन है उसको चूज करेंगे और Right to Private Defence court के द्वारा उस पर्टिकुलर इंसान को दिया जाएगा। इसका लिबरल इंटरप्रिटेशन होगा। Such a right not only will be restraining influence on bad character, जो ये Right of Private Defence है इसका पर्पस सिर्फ ये नहीं है जो सोसाइटी के बैड एलिमेंट्स हैं, बैड कैरेक्टर्स हैं, उनको रेस्ट्रेन करना, but also at the same time it will encourage the right spirit of a free citizen. Right spirit मतलब कि हाँ मेरा भी कानूनी अधिकार है, ये एक जो इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल है, सिटीजन है, उसकी इस राइट स्पिरिट को भी प्रमोट करेगा। ये भी आपका पर्पस है किसका, Right to Private Defence का, जो जिसके प्रावधान आपके चैप्टर नंबर 4 के अंदर दिए गए हैं, जनरल एक्सेप्शंस के अंदर दिए गए हैं। ठीक है दोस्तों, ये आपका landmark judgement है Mushi Ram and others versus administration 1978 supreme court. इसके अंदर बताया गया था कि क्या राइट होंगे, क्या पर्पस होगा Right to Private Defence का। चलिए बढ़ते हैं आगे। आई होप कि आपने ये जो ऑब्जेक्टिव है ये डिटेल में लिख लिया होगा। दोस्तों जो अगला पॉइंट है वो ये बात करता है कि क्या नेचर होगा आपके Right to Private Defence का। जब हमने थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन किया था, प्रोविजंस को डिटेल में डिस्कस किया था, क्लासिफिकेशन ऑफ private defence को डिस्कस किया था, तब हमने ये चीज़ ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। मगर क्योंकि ये आज का जो लेक्चर है landmark judgements पर है, लैंडमार्क केसेस पर है, तो इसके अंदर हम आपको वो पॉइंट भी बता रहे हैं कि कौन से केस के अंदर ये स्पेसिफिक पॉइंट लेट डाउन किया गया था। तो जहां तक नेचर की बात है दोस्तों, नेचर कैसा है आपका Right of Private Defence का, ये एक प्रिवेंटिव राइट है, ये प्यूनिटिव राइट नहीं है। Not punitive right nor retributive right, ना तो ये एक प्यूनिटिव राइट है और ना ही ये एक रिट्रीब्यूटिव राइट है, ये एक प्रिवेंटिव राइट है और इसका मतलब ये एक डिफेंसिव राइट है, ये एक ऑफेंसिव राइट नहीं है। मतलब आप किसी के ऊपर अटैक कर कर इस राइट की शरण में नहीं जा सकते, आपको ये बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। It is a defensive right, it is a right to protect.
not right to commit an offence. Okay, I hope you understand what I am saying. Right of private defence is a preventive right, defensive right and not an offensive right. जहां तक केस का नाम है दोस्तों, Deo Narain versus State of U.P. 1972 supreme court, ये एक लैंडमार्क जजमेंट है एज फार एज नेचर के बारे में कि private defence का क्या राइट होगा। इसके ऊपर Deo Narain versus State of U.P. का केस है दोस्तों। और इस केस के अंदर क्या बोला था, the right rest on the principle that where a crime is endeavoured to be committed by force, it is lawful to repel that force in self defence. मतलब पर्पस कहीं ना कहीं ये बता दिया है कि अगर आपके ऊपर कोई भी इंसान ऑफेंस कमिट करने की कोशिश करता है बाय फोर्स, तो आपके पास ये ऑप्शन होगा कि आप उस फोर्स को रिपेल कर सकें। आई होप कि आप उसको रिपेल कर सके, ये आपका पर्पस होगा। हम landmark judgements कर रहे हैं on right to private defence, वो लोग ऑनलाइन आ गए थे तो इसलिए and as per the schedule time we are we have started with the lecture, तो please be on the time, ठीक है। This case is on the nature of right to private defence. Everybody, uh, all of us know that ki what is the nature of private defense? It is a defensive right, not an offensive right. It is a preventive right, not a punitive right. ना ही एक retributive right है, आप किससे बदला लेने के लिए इस राइट को एक्सरसाइज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और जो स्पेसिफिक पर्पस की बात है वो हमें Deo Narain versus State of U.P. के केस के अंदर बताई गई थी। 1972 का केस है, जिस केस के अंदर supreme court ने इन प्रिंसिपल पहली बार ये बोला था कि जब भी, भी आपके ऊपर कोई फोर्स के थ्रू क्राइम कमिट करने की कोशिश करता है तो ये लॉफुल होगा कि आप उस क्रिमिनल फोर्स को अवर्ट कर सकते हैं, रिपेल कर सकते हैं, सो that आपके खिलाफ वो क्राइम ना हो पाए। And the purpose is self defence, मतलब इसका मतलब it is a right which is in the nature of a defensive right. Defensive right मतलब Right of Private Defence आपका कैसा है, डिफेंसिव राइट है, ये एक ऑफेंसिव राइट नहीं है। और Deo Narain versus State of U.P. के अंदर पहली बार supreme court ने ऐसा बोला था, the right of private defence is available for protection against apprehended unlawful aggression. Apprehended unlawful aggression, apprehended unlawful aggression मतलब एप्रीहेंडेड का मतलब जिसका अंदेशा है, जिसका भय है कि ऐसा अनलॉफुल एग्रेशन आपके ऊपर या जो भी इंसान जिसके रेफरेंस में आप राइट टू प्राइवेट एक्सरसाइज करना चाह रहे हैं उसके खिलाफ कोई भी अनलॉफुल एग्रेशन, और वो भी कैसा, एप्रीहेंडेड, जो मतलब हो सकता है, जिसका अंदेशा है।
And not for punishing the aggressor. इस राइट का आप पनिशमेंट के रूप में नहीं कर सकते। किसी भी क्राइम के लिए पनिशमेंट देना किसका स्कोप है? स्टेट का है ना। स्टेट की ड्यूटी है, आप अपने आप में भाला लेके नहीं खड़े हो जाएंगे कि हाँ मैं ही पनिशमेंट दूंगा, ठीक है। And not for punishing the aggressor and his offence, it is a preventive not a punitive right. ये एक प्रिवेंटिव राइट है, प्यूनिटिव राइट नहीं है। ये हमको Deo Narain versus State of U.P. के केस के अंदर बताया था। चले आगे। अब देखिए जो अगला पॉइंट है वो ये बात करता है कि आप किस एक्सटेंट तक Right of Private Defence को एक्सरसाइज कर सकते हो, till what extent you can exercise the right of private defence. ये बात again Deo Narain versus State of U.P. के केस के अंदर बोली थी, जिसके अंदर supreme court ने क्या बोला था आपके सामने है कि when a blow with a lathi is aimed at a vulnerable part like head, मतलब कि अगर कोई आपके सामने एक लाठी लेकर और आपके सिर की तरफ इशारा करे कि मैं आपके सिर पर मारूंगा, तो जिसके ऊपर ये इशारा किया जा रहा है उसको इतना सोचने का टाइम तो नहीं मिलेगा, उसको अपने आप बचाना है। अगर वो इस हड़बड़ी के अंदर कोई ऐसा हथियार उठा लेता है, नुकीला हथियार, भाला, चाकू, पेचकस एटसेट्रा कुछ उठा लेता है और उससे जो एग्रेसर है उसके ऊपर अटैक कर देता है, तब भी, भी आपको ये राइट अवेलेबल हो जाएगा। Extent to which right to private defence may be organised, इस केस के अंदर supreme court ने यह भी बोला था कि जब आपको right to private defence exercise करना है तो आपको कोई तराजू लेकर नहीं बैठना है कि मेरे को गोल्डन स्केल्स के अंदर मैं इसने इतना फोर्स यूज किया तो मैं इतना फोर्स यूज करूंगा। कई सिचुएशन ऐसी होती है जहां आपके पास टाइम ही नहीं है सोचने का, आपको बचाना है ना अपना, और अगर उस सिचुएशन के अंदर जहां आपके पास टाइम है, मतलब बहुत ही आउट ऑफ द प्रोपोर्शन हो रहा है, तब उस सिचुएशन के अंदर नहीं मिलेगा। मगर सिचुएशन ऐसी है जहां पर आउट ऑफ प्रोपोर्शन नहीं है और वहां आपको सोचने का टाइम नहीं है, उसने लाठी उठाई और आपके वल्नरेबल पार्ट की तरफ इशारा किया, आपका सिर, मतलब ये भी सबको ही पता है ना कि सिर एक ऐसी जगह है जहां पर अगर कोई जोर से लाठी डंडा मार दे तो इंसान मर भी सकता है। तो उस सिचुएशन में जिसके ऊपर ये अटैक किया जा रहा है, अगर वो रेवर्ट होकर कोई ऐसा हथियार उठा ले जो नुकीला हो, चाकू, तलवार वगैरह, तो तब भी, भी उसको Right to Private Defence मिल सकता है। देखिए क्या बोला है Deo Narain versus State of U.P. के केस के अंदर, when a blow with a lathi is aimed at a vulnerable part like the head, it cannot be laid down as a sound proposition of law that in such cases the victim is not justified in using his spear. Spear क्या होता है? भाला टाइप, यस।
Where the victim is not justified in using his spear in defending himself. अगर कोई आपके ऊपर वल्नरेबल पार्ट के ऊपर लाठी लेकर असॉल्ट करने की कोशिश करता है तो उस सिचुएशन में हम ये नहीं कह सकते कि अगर विक्टिम ने भाला यूज कर लिया उसके ऊपर तो ये अनजस्टिफाइड होगा, ऐसा कुछ नहीं है। In such cases of excitement और डिस्टर्ब्ड मेंटल इक्विलिब्रियम, जिसके ऊपर डंडे की कोशिश हो रही है मारने की, तो उसकी मेंटल कंडीशन कैसी होगी, एकदम बिगड़ सकती है ना, उसको सोचने का टाइम इतना नहीं मिलेगा। तब उस सिचुएशन के अंदर it is difficult to expect parties facing grave aggression to coolly weigh as in golden scales and calmly determine with a composed mind as to what precise kind and severity of blow would be legally sufficient and effectively meeting the unlawful aggression. और ये बात सेम जेम्स मार्टिन के केस के अंदर भी बोली थी। जो देवनारायण और जेम्स मार्टिन का केस है इसको आज हम पूरे डिटेल में करेंगे, बस अभी मेरे को ये स्पेसिफिक पॉइंट बताना था क्योंकि स्पेसिफिक पॉइंट को जब हम केस को डिटेल में करेंगे तो रिपीट नहीं करेंगे, ठीक है। क्या था कि extent to which right may be exercised, कि अगर आपके ऊपर कोई फेटल अटैक हो रहा है तो उस मोमेंट ऑफ एक्साइटमेंट में मेंटल मेन जहां पर आपका मेंटल इक्विलिब्रियम है वो डिस्टर्ब्ड है, उस सिचुएशन के अंदर हम आपसे ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आप कूलली वे करेंगे कि हाँ भाई कितना फोर्स सफिशिएंट होगा। ऐसे मोमेंट के अंदर अगर आप कोई नुकीला हथियार उठाकर या थोड़ा सा out of the proportion act कर जाते हैं तब भी, भी आपको इस राइट का बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। सेम बात किसके अंदर बोली थी, James Martin versus state of Kerala 2014, to, sorry 2004, James Martin versus state of Kerala. यहां तक हो गया बच्चा। अब देखिए सेक्शन 100 के अंदर आपने जो पहला क्लॉज है उसके अंदर क्या वर्ड देखा होगा, reasonable apprehension to cause death, है ना। सेक्शन 100 क्लॉज 1 क्या कहता है, reasonable apprehension death may be caused if you do not exercise your right to private defence. इसी पॉइंट के ऊपर है, रीजनेबल एप्रीहेंशन के ऊपर ही ये जजमेंट है। मध्य प्रदेश से है कोई आपके यहाँ? मध्य प्रदेश से है ना? हाँ, कटनी नाम सुना होगा। कटनी के अंदर कम्युनल राइट्स हुए थे, उसके ऊपर है ये सेक्शन 100 असॉल्ट विद, नहीं इससे अगले वाला केस है जो वो है असॉल्ट का, कम्युनल राइट्स वाला, वो नेक्स्ट केस है। इस केस के अंदर क्या, एक सेकेंड, हाँ, अमजद खान, ये वाला केस है, पहले हम यही कर रहे हैं, कटनी का case. Section 100 reasonable apprehension, Amjad Khan versus state, Amjad Khan versus state, reasonable apprehension to of, अगर आपने अपना right to private defence exercise नहीं किया तो आपके मन में ये रीजनेबल एप्रीहेंशन आ जाएगी, if I do not exercise my right of private defence then in that case death may be caused. तो ये उसी के ऊपर है, Amjad Khan versus state 1950 supreme court, Katni Madhya Pradesh के अंदर कम्युनल रायट्स हो जाते हैं और सिंधी रेफ्यूजीज और लोकल मुस्लिम्स के बीच में, Sindhi refugees and local Muslims के बीच के कम्युनल रायट्स हो जाते हैं। उस वजह से जो सिंधी रिफ्यूजीज होते हैं वो मुस्लिम कम्युनिटी के एरिया पर अटैक कर देते हैं, जिससे जो अक्यूज्ड है और उसके घर की जो महिलाएं हैं वो डर जाती हैं, क्योंकि जब ये सारा सिचुएशन हो रहा था तो accused, so called accused, in this case Amjad Khan, उसके बराबर वाले घर में और बराबर वाली शॉप पे लोगों की हत्या तक हो गई थी, फीमेल्स का रेप हो गया था, सेक्सुअल असॉल्ट हो गया था इस कम्युनल रायट के अंदर। तो जो ये फीमेल्स हैं ये अमजद खान के पास चली जाती हैं, एपिलेंट के पास, in in the with the objective that their life can be saved. तब उस सिचुएशन में जब ये अमजद खान के पास होती है, तब उस सिचुएशन के अंदर जो ये राइटर्स होते हैं ये उस घर का दरवाजा तोड़कर घर के अंदर घुस जाते हैं। इस सिचुएशन के अंदर अमजद खान कोई डेडली वेपन लेकर असॉल्टर को मार देता है। Whether in this case right to private defence is justified और नॉट, क्योंकि इनको रीजनेबल एप्रीहेंशन टू डेथ हो रही थी और ये एग्रेसर भी नहीं है, इनके कम्युनल राइट के अंदर बाहर जो कुछ भी हो रहा है, जब घर पे इनके अंदर आ गए और बराबर वाले घर के अंदर, शॉप के अंदर ये सारी चीजें हो रही थी, तो that created a reasonable apprehension that death may be caused. So in that case Amjad Khan was justified in exercising his right of private defence.
Clear? Next, section 100 के ऊपर ही है, assault with the intention of committing rape के ऊपर है, Yashwant Rao versus State of Madhya Pradesh 1992 supreme court. इसके, इस केस के अंदर क्या था, एक फादर थे और उनकी एक छोटी बच्ची थी, माइनर बच्ची थी, ठीक है। हो सकता है फोटो थोड़ी सी गलत हो, बहुत ही छोटी बच्ची लग गई हो इसके अंदर, जो मेरे को मिली वो मैंने लगा दी, ठीक है, मगर शायद बच्चे की 10-12 साल की उम्र रही होगी, वो माइनर लड़की थी, ठीक है। तो वो बच्ची जब अपने पापा के साथ खेल रही थी तो बच्ची को बाथरूम का प्रेशर हो गया, तो वो घर के बैकयार्ड में she went for toilet, ठीक। जब वो बैकयार्ड के अंदर टॉयलेट में थी तो उसी टाइम कहीं से एक्यूज्ड आ गया और एक्यूज्ड आया एंड ही रेप्ड हर और ही ट्राई टू रेप हर, ठीक है। तो उस मोमेंट में फादर आ गए और फादर ने इसको एक्यूज्ड को गोली से उड़ा दिया। Whether he is justified in exercising the right of private defense for saving the life of his daughter. Clause third लिया ना, an assault with the intention of committing rape. और यहां पर बच्ची के साथ उसने रेप की शुरुआत कर दी थी, रेप करने लगा था, उस बच्ची की आवाज सुनकर फादर आए तब मारा है। Justified right of private defence justified, ठीक है। फिर अगर इस केस के अंदर एक और पॉइंट उठा कि कंसेंट लड़की का, कंसेंट का तो इमेटीरियल है ना, क्योंकि लड़की कौन है, माइनर है। Got my point? चले आगे। Balbir Singh Balwant Singh versus State Punjab Haryana high court का केस है। Balbir Singh Balwant Singh versus State Punjab and Haryana high court. इस केस के अंदर चार प्री रिक्विजिट बताए थे court ने पहली बार for application of section 100, for section 100, for section 100, section 100 की एप्लीकेशन के लिए चार प्री रिक्विजिट हैं, जब तक ये पूरे नहीं होंगे सेक्शन 100 एप्लीकेबल नहीं हो सकता। क्या है? The accused must be free from fault in bringing about the encounter. जो एक्यूज्ड है, मतलब जो right to private defence claim कर रहा है वही तो होगा ना एक्यूज्ड, ठीक है, उसका कोई भी फॉल्ट नहीं होना चाहिए लड़ाई झगड़े में, मतलब he should not be aggressor.
He should not be aggressor और रादर court ने पता है क्या बोला है, he should not have any contributory role. Aggressor की तो बात छोड़ दीजिए, उसका कॉन्ट्रीब्यूटरी रोल भी नहीं होना चाहिए। मतलब एक तरह से कि अगर किसी की आपस में बहस हुई, ठीक है, और वो इमेटीरियल हो गया कि किसने बहस शुरुआत की थी, तो वो इस सिचुएशन तक पहुंच गए। The accused must be free from fault in bringing about the encounter. Accused की कोई गलती नहीं होनी चाहिए उस लड़ाई झगड़े को एग्जिस्टेंस में लाने के लिए। And there must be present an impending peril to life और ऑफ ग्रेट बॉडीली हार्म। जो एक्यूज्ड है उसको, उसकी लाइफ को या उसके शरीर को, उसकी बॉडी को बहुत बड़ा चोट हो सकती है, नुकसान हो सकता है, ऐसा इंपेंडिंग हार्म हो। इंपेंडिंग मतलब एक तरह से आप बोल सकते हैं इंस्टेंट। अगर ये इंस्टेंट नहीं होगा तो कैसी सिचुएशन होगी? Recourse to have public authorities, public authorities, okay. मतलब वो इंस्टेंट पेरिल और ग्रेट बॉडीली हार्म होना चाहिए, या तो वो सच में होना चाहिए या फिर अपेरेंट, जिसका अंदेशा हो सकता है, as to create an honest belief of an existing necessity. Honest belief good faith के अंदर उसके माइंड में क्रिएट इंप्रेशन ऐसा होना चाहिए कि अगर उसने अपना right to private defence exercise नहीं किया तो उसकी जान भी जा सकती है या उसके बॉडी का बहुत बड़ा हार्म हो सकता है, ठीक। और ये जो असेंशियल प्रीरिक्विजिट है, मतलब ये और की कैटेगरी में नहीं है, ये एंड है, मतलब पहला भी फुलफिल होना चाहिए, दूसरा भी फुलफिल होना चाहिए, तीसरा भी होना चाहिए, चौथा भी होना चाहिए, अल्टरनेट नहीं है, ये क्यूमुलेटिव है। There must be no safe and reasonable mode of escape by retreat. अब जो एक्यूज्ड है वो ऐसी सिचुएशन में फंस जाना चाहिए कि वो वहां से भाग भी नहीं सकता safely. There must have been a necessity for taking life. दूसरे को मारना उस समय की जरूरत बन जाए तभी सेक्शन 100 जस्टिफाइबल होगा। आपका ऑनलाइन कोर्स एक्सेस आ गया ना, आपका तो आप दोनों का ही आ गया होगा, चेक कर लो भाई, मोटा पैसा दे रहा हूं मैं दिल्ली में उस चीज के लिए। There must have been a necessity for taking life, ठीक है, उसके लिए उस मोमेंट पे जब कंसर्न्ड पर्सन है उसकी जान लेना एक नेसेसिटी है, कोई भी कोई भी दूसरा अल्टरनेट ऑप्शन नहीं है, ठीक है। हाँ?
हाँ जी, और, और so apparent as to create an honest belief of an existing necessity, मतलब ये, ये पोर्शन या तो there must be present an impending peril to life और ग्रेट बॉडीली हार्म, या तो सच में उसकी जिंदगी को या उसके शरीर को बहुत बड़ा डेंजर है, या फिर अपेरेंट मतलब अंदेशा है, खतरा है कि हो सकता है। क्या हो सकता है? Apparent as to create an honest belief, ऐसा अंदेशा है कि वो उसके माइंड में एक ऑनेस्ट बिलीफ क्रिएट कर रहा है कि बहुत बड़ी इमरजेंसी आ गई है, अगर मैंने ये स्टेप नहीं उठाया तो या तो मैं मर जाऊंगा, या जो सौ सेक्शन हंड्रेड के अंदर सात क्लॉज दिए गए उनमें से एक सिचुएशन मेरे साथ हो सकती है अगर मैंने अपना ये राइट एक्सरसाइज नहीं किया तो। क्लियर? चलें आगे। अब देखिए जो हमारा ये Deo Narain versus State of U.P. का केस है, इसको अब हम डिटेल में करेंगे। ये landmark judgement है बेटा, Deo Narain versus State of U.P., Deo Narain versus State of U.P. ये जो जजमेंट है Deo Narain versus State of U.P., इस जजमेंट को full bench of supreme court ने डिसाइड किया था, full bench of supreme court. ठीक, इस केस के अंदर गांव के अंदर एक ऐसा लैंड था, प्लॉट था, जो एक्यूज्ड और विक्टिम के बीच में राइवलरी का ग्राउंड था। मगर यह भी एडमिटेड फैक्ट है कि इस प्लॉट का जो पोजेशन था, पोजेशन वाज विद एक्यूज्ड। ये है आपका देवनारायण। ठीक, ये जो प्लॉट ऑफ लैंड था ये ग्राउंड था, पूरी जड़ थी इस लड़ाई की, दोनों के बीच में राइवलरी की, एक्यूज्ड के बीच में और सो कॉल्ड विक्टिम के बीच में। इस लैंड का पोजेशन किसके पास था? एक्यूज्ड के पास था और उसके घर वालों के पास था। ये जो विक्टिम है मुनीम जी, इनका नाम मुनीम जी था, सॉरी मुनीम जी नहीं था इनका, जो भी रहा होगा एक्स वाई जेड, अभी एग्जैक्ट मेरे को ध्यान में नहीं आ रहा। मुनीम जी अगले केस का था। एक्यूज तो वो देवनारायण है ना, ये चंद्र चंद्रेमा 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 गुट था ये, चंद्रेमा चंद्रेमा, ठीक है। ये अपने दोस्तों के साथ, साथियों के साथ एक दिन इस प्लॉट के पास आया, ठीक है। जब प्लॉट के पास आया तो देखा कि ये खेत जोत रहा है। इसको रोकने के लिए, और जब ये आए थे तो साथ में लाठी डंडे लेके आए थे इन्होंने उस, और अकेला नहीं आया था, इसके साथ भी लोग थे, उनके साथ इसने लाठी डंडों की मदद से इसको रोकने की कोशिश की ताकि ये उस प्लॉट को ना कल्टीवेट कर सके, ना प्लो कर सके, ठीक। पोजेशन उसके पास था, जूरिस्प्रूडेंस का आपने कंसेप्ट पढ़ा होगा, possession is nine point of ownership, ठीक है। और यहां पर कौन आया है झगड़ा मोल लेने? चंद्रमा, ठीक है। और ये जो प्लॉट ऑफ लैंड था ये ऑलरेडी लीगल प्रोसीडिंग्स का पार्ट भी था इन दोनों के बीच में, मगर ये भी एस्टेब्लिश्ड फैक्ट है कि पोजेशन उसके पास था, वो खेत जोत रहा था। ये आता है अपने दोस्तों के साथ, घर परिवार वालों के साथ, लाठी डंडों की मदद से उसको रोकने की कोशिश करता है, ठीक है। और वो अपना खेत उस टाइम जोत रहता है। तो उस मोमेंट पे ये स्पीयर उठा लेता है और ये जो लाठी डंडे से अटैक कर रहा था वो इसके सिर पे मारने की कोशिश कर रहे थे। जब इसने देखा कि मेरे सिर पर अटैक होने वाला है लाठी डंडे से, तो ये भाला उठाकर इसके एब्डोमेन में मार देता है, पेट में मार देता है। Abdomen is also a vital part of the body, जिससे उसकी डेथ कॉज हो जाती है। Now in this situation Dev Narayan pleads right of private defence. इसको Right of Private Defence का बेनिफिट इस केस के अंदर मिलेगा या नहीं मिलेगा, बताइए। हाँ जी, बिल्कुल मिलेगा। रीजन बताइए। हाँ जी, बिल्कुल, देखिए पहली बात तो सिचुएशन आपको दो तीन चीजें ध्यान देनी है इस केस के अंदर। एग्रेसर कौन है? चंद्रेमा, जो दूसरी पार्टी आई थी, जिसके पास पोजेशन होगा खेत तो वही जोतेगा, लॉफुल उसका राइट है जब तक court का डिसीजन फाइनल नहीं आता। ठीक है, आपको उन सारे पॉइंट्स को भी ध्यान में देना है। ये शांति से अपना खेत जोत रहा था और ये अपने फ्रेंड्स, फैमिली फ्रेंड्स के साथ आता है लाठी डंडे लेकर, तो कहीं ना कहीं प्रीमेडिटेशन दिख रही है आपको कि मतलब ये उसी चीज से आया था कि इसको झगड़ा वगैरह करना है। ठीक, उस सिचुएशन में जब आके वर्बल आर्ग्यूमेंट्स होते हैं उस मोमेंट पे ये लाठी से अटैक कर देता है on vital part of the body, that is head. तो जब जिसके ऊपर अटैक होने वाला है उसने रीजनेबल एप्रीहेंशन ऑफ डेथ के अंदर भाला उठाया और उसको उस पर मार दिया। तो supreme court ने भी यही बोला था कि राम स्वरूप है, उसका राइट है private defence को एक्सरसाइज करने का। और इसी केस के अंदर कुछ पॉइंट्स को लेट डाउन भी किया था और जो के, आ, केस थे, जो पॉइंट्स थे वो लेट डाउन किए गए थे, वो इस प्रकार इस court court ने इस केस के अंदर ये भी बताया था कि एग्रेसर कौन है। एग्रेसर तो आपको पता ही चल गया कौन है, चंद्रेमा है। ठीक है, क्या देवनारायण ने अपने Right of Private Defence को एक्सीड किया है यहाँ पर कि नहीं? ये ऑब्जेक्शन लिया गया ना कि हमने तो लाठी मारी थी, उसने भाला मार दिया, तो ये एक्सीड कर गया है अपने राइट को, क्योंकि ट्रायल court ने तो कन्विक्ट किया, high court ने उसको छोड़ दिया था, फिर फाइनली एसएलपी में गया था ये देवनारायण इस केस के अंदर। जो प्रेजेंट supreme court के अंदर फुल बेंच हियरिंग हो रही है, ये एसएलपी में हो रही है स्पेशल न्यू पिटीशन के दौरान हियरिंग। ठीक है, तो उसके उस केस के अंदर ये सवाल उठा कि क्या जो ये आपका देवनारायण है इसने अपने Right of Private Defence को एक्सीड किया है या नहीं किया था। supreme court ने बोला नहीं है। और जब supreme court ये जजमेंट दे रही थी तो उस दौरान कुछ पॉइंट्स को बोला भी, कुछ ऑब्जर्वेशंस भी दी, कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स के ऊपर दी। पहली बात की गई philosophy of right of private defence के बारे में बात की और ये बात बोली कि जो Right of Private Defence है वो आपका प्रिवेंटिव राइट है, प्यूनिटिव राइट नहीं है, रिट्रीब्यूटिव राइट नहीं है। अगर आपके और दूसरी पार्टी के बीच के अंदर कोई केस चल रहा है तो इसका मतलब आप ये नहीं कि उसकी जगह पे जाके आप उसको मार देंगे। ठीक है, आप ये और ये एग्रेस एग्रेशन का राइट नहीं है, आपको दूसरे के नुकसान पहुंचाने का राइट नहीं है। इमिनेंट डेंजर, जो दूसरा पॉइंट जिसके ऊपर बात की वो बात थी इमिनेंट डेंजर वाला पॉइंट कि इसमें Right of Private Defence किसने एक्सरसाइज किया, देवनारायण ने। क्या उसके ऊपर इमिनेंट डेंजर था उस मोमेंट जब उसने अपना right of private defence exercise किया?
अगर वो नहीं एक्सरसाइज किया तो लाठी उसके ऊपर सिर पर लगकर उसको मर भी सकता था। मरता नहीं तो ग्रीवियस हर्ट तो हो ही सकती थी ना, है ना एक पॉइंट के अंदर, with the intention that otherwise grievous hurt will be cause to him. तो उस सिचुएशन के अंदर भी तो डेथ कॉज कर सकता है। कौन से क्लॉज के अंदर है ग्रीवियस हर्ट की बात? सेकंड के अंदर है ना। हाँ, तो वो वाले पॉइंट से भी ये अपना राइट एक्सरसाइज कर सकता था और इमिनेंट डेंजर था उसके रेफरेंस में। एक जो स्पेसिफिक पॉइंट जो हर बार इस केस के अंदर लेट डाउन की जाती, इस, इस केस को जब भी आप लिखेंगे अपनी आंसर शीट के अंदर तो आपको ये चीज़ लिखनी है कि इसके अंदर गोल्डन स्केल का रूल लेट डाउन किया था। गोल्डन स्केल, court ने golden scale rule laid down किया था, और वो क्या है जो मैंने अभी कुछ देर पहले भी बताया था, वो क्या है? supreme court ने क्या बोला कि the right of private defence जब भी, भी एक्सरसाइज करेगा, इसके बारे में अगर आप दो लाइन लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। In such moments of excitement, in such moments of excitement, of disturbed mental equilibrium, of disturbed mental equilibrium, of disturbed mental equilibrium, disturbed mental equilibrium, it is somewhat difficult to expect, it is somewhat difficult to expect parties facing a grave aggression. It is somewhat difficult to expect parties facing a grave aggression to cool way, cool, to cool, coolly way, to coolly way, as if in golden scales, as if in golden scales, and calmly determined, and calmly determined with the composed mind, शांति से, composed mind as to what precise kind, as to what precise kind, what precise kind and severity of blow, severity of blow would be legally sufficient for, would be legally sufficient for effectively meeting, for effectively meeting the unlawful aggression.
जो अगला पॉइंट था जिसके ऊपर court ने बोला वो ये बोला कि ये एक प्रिवेंटिव राइट है, राइट ऑफ एग्रेशन नहीं है। अपने आप को बचाने के लिए आप इस राइट का इस्तेमाल कर सकते हैं। It is a kind of preventive right, not a right of aggression. और इसके बाद एक बात और बोली कि सेक्शन 99 है जो हमारा, सेक्शन 99 वो ये कहता है कि no more harm than is necessary, than is necessary for the purpose of defence. तो कहीं ना कहीं ये किसकी बात कर रहा है? Extent of right of private defence की बात कर रहा है ना, purpose of purpose of defence, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये एक्सटेंट की बात कर रहा है, ठीक है। और एक्सटेंट के रेफरेंस में supreme court ने इसी केस के अंदर क्या बोल दिया कि जब आप एक्सटेंट नापेंगे, जब ऐसी सिचुएशन आएगी इमरजेंसी वाली सिचुएशन में, तब आप कोई गोल्डन रूल की तरह की, मतलब आप बिल्कुल तराजू लेकर 50 ग्राम इधर 50 ग्राम उधर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल बराबर होना चाहिए, ऐसे से काम नहीं चलेगा, थोड़ा बहुत ऊपर भी नीचे भी होगा तो because of the mental condition of the person concerned चल जाएगा, उसको हम बेनिफिट देंगे, Right to Private Defence का हम बेनिफिट देंगे। तो ये सारी बात को डिसाइड करते हुए court ने ये बोला कि एक्यूज्ड को बेनिफिट दिया जाएगा and in this particular case while applying the the ratio as discussed with you right now, the court acquitted Dev.
दोस्तों बताइए आपको आज का वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो एक बार लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और हमारी पूरी इस IPC Lecture सीरीज को, इसके अंदर बहुत सारे लेक्चर्स हैं, डेली आपको एक लेक्चर मिलता है, आप इसको शुरू से अंत तक देखेंगे तो आप IPC के महारथी बन जाएंगे। Best of luck for your judiciary and law examination. See you in the next video. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.